Hello students, you most welcome. जो बच्चे I T I T O exam की तैयारी कर रहे हैं उनके पास लगभग कुछ दिनों का समय शेष है। अब आप सिर्फ और सिर्फ रिवीजन पर ध्यान दें। इस वीडियो के बाद मैं सिर्फ एक वीडियो और प्रोवाइड करूंगा जिसमें वन लाइनर क्वेश्चन रहेंगे और ये सारी पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दूंगा। इसमें लगभग 99% सारे क्वेश्चन सही है। जिन क्वेश्चन में ऐसा मिस्टेक लगे उसको आप कमेंट कर देना ताकि दूसरे बच्चे भी उस क्वेश्चन को सर्च कर सकें। जिस क्वेश्चन में मिस्टेक है उस क्वेश्चन को आप अपने नोट्स या फिर किसी ऐसी जगह से सर्च करें जहां पर आपको पूरा 100% सही आंसर मिले। अपनी तैयारी को अच्छे लेवल पर रखना, क्योंकि Copa के जो एग्ज़ाम होगी, I T I T O की जो एग्ज़ाम होगी उसमें 80 नंबर का computer सब्जेक्ट में से क्वेश्चन बनेगा, 75 नंबर संबंधित ट्रेड से मतलब Copa computer सब्जेक्ट से, और 5 नंबर का जो 25 नंबर का जो सेगमेंट रहेगा उस सेगमेंट में 5 नंबर के क्वेश्चन computer के नॉर्मल क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब मैं आपको कुछ टॉपिक अभी बता देता हूँ। देखो, I T I T O exam में special H T M L, C S S, JavaScript, internet और उसके बाद साइबर सिक्योरिटी और अपना वर्ड प्रोसेसर से क्वेश्चन 100% बनेंगे। हम इस सीरीज़ के बीच में किसी प्रकार का कोई वार्तालाप नहीं करेंगे। एक बार क्वेश्चन पढ़ा जाएगा और आंसर पर आप ध्यान देंगे, जिससे हम किसी प्रकार का डिस्टर्बेंस क्रिएट नहीं करेंगे, क्योंकि ये सीरीज़ काफ़ी ज़्यादा बड़ी हो जाती है जिससे हम बोर होने लगते हैं। चलिए ज़्यादा देरी ना करते हुए हम इस वीडियो को अब स्टार्ट करते हैं। आप इसको ध्यान से सुने और जो क्वेश्चन नहीं आता है उसको आप एक बार ज़रूर नोट करें। अगर नोट करना चाहो तो बेहतर तरीका है इसे याद करने का। और यहाँ से हमें ये भी पता चल जाएगा हमारा कौन सा टॉपिक कमज़ोर है जिसको हम और पढ़ सकते हैं। पहला पॉइंट है, प्रत्येक स्लाइड पर तारीख और स्लाइड नंबर दिखाने का सबसे अच्छा तरीका कौन सा है? देखिए, इंसर्ट मेनू पर जाएंगे, हेडर एंड फुटर पर सिलेक्ट करके स्लाइड टैब पर क्लिक करेंगे, इच्छित ऑप्शन चुनेंगे और अप्लाई टूल पर क्लिक करेंगे। यदि आप चाहते हैं कि एक स्लाइड विनिर्दिष्ट समय के बाद ऑटोमेटिकली आगे जाए तो एनिमेशन के टैब में इस स्लाइड ग्रुप के ट्रांजिस्टर में चेक बॉक्स में क्लिक करेंगे, ऑटोमेटिक आफ्टर। स्लाइड से लेआउट चुनने के लिए किसका प्रयोग किया जाएगा? लेआउट गैलरी का इस्तेमाल किया जाएगा। एक प्रेजेंटेशन में स्लाइड को प्रस्तुत करने के लिए प्रयुक्त विशेष इम्पैक्ट को क्या कहा जाएगा? ट्रांजिस्टर कहते हैं। एक प्रेजेंटेशन को नया फाइल नेम में कैसे सेव करते हैं? फाइल मेनू सिलेक्ट करके सेव एंड चूज को सिलेक्ट करना होगा। प्रेजेंटेशन शो तैयार करने के लिए सामान्यतः कौन सा एप्लीकेशन उपयोग किया जाएगा? प्रेजेंटेशन शुरू या तैयार करने के लिए सामान्यतः पावर पॉइंट का इस्तेमाल किया जाएगा।
किसी रिकॉर्ड का विशिष्ट फील्ड जो प्रत्येक रिकॉर्ड को यूनिकली आइडेंटिफाइड करता है उसे क्या कहा जाएगा? प्राइमरी फील्ड कहा जाएगा। डेटाबेस टेबल में रिकॉर्ड्स की सीरीज के रूप में इलेक्ट्रॉनिकली स्टोर डाटा का एक कलेक्शन डेटाबेस कहलाएगा। एक्सेल में मल्टीपल कैलकुलेशन में एक ही फार्मूले का प्रयोग करते हैं तो वह होगा एरे फार्मूला, अरे फार्मूला कहा जाता है। एक्सेल में निम्न में से कौन सा डाटा मान्य नहीं है? एक्सेल में केबल टाइप का डाटा मान्य नहीं है जो केबल से ट्रांसफ़र होता है। एक्सेल की पूरी वर्कशीट एक साथ सिलेक्ट करने की शॉर्टकट कुंजी होगी कंट्रोल प्लस ए। एक्सेल में मैक्रोज की शॉर्टकट की अल्ट के साथ एफ एट का इस्तेमाल किया जाएगा। एक्सेल में मैक्रोज की शॉर्टकट की अल्ट के साथ एफ एट का इस्तेमाल किया जाएगा। एक्सेल में डेटा फॉर्मेट लगाने की शॉर्टकट की क्या होगी? याद रखना, एक्सेल में डेटा फॉर्मेट लगाने की शॉर्टकट की होगी कंट्रोल के साथ शिफ्ट दबाकर हैश का इस्तेमाल करते हैं। स्प्लिट विंडो ऑप्शन एक्सेल के किस भाग में है? स्प्लिट विंडो ऑप्शन एक्सेल के किस भाग में होगा? विंडो के स्प्लिट में होगा, विंडो के स्प्लिट में। एक्सेल का लेटेस्ट वर्जन कौन सा है? एक्सेल का लेटेस्ट वर्जन 2012 है। एक वर्कशीट में कितने कॉलम होते हैं? एक वर्कशीट में पैंसठ हज़ार पाँच सौ छत्तीस कॉलम होते हैं। एक वर्कशीट में पाँच पैंसठ हज़ार पाँच सौ छत्तीस कॉलम होते हैं। कंट्रोल के साथ एफ कुंजी दबाने से M S Excel, M S PowerPoint दोनों में से कौन सा ऑप्शन आता है? देखिए, कंट्रोल के साथ एफ कुंजी दबाने से फाइंड मेन्यू खुलता है, फाइंड मेन्यू। एक्सेल में एफ इलेवन कुंजी से क्या होता है? यह मेनू चार्ट खोलता है, चार्ट मेनू खोला जाता है। पिवट टेबल किससे संबंधित है? पिवट टेबल एक्सेल से संबंधित है। एक्सेल से पिवट टेबल फाइंड की जाती है, बनाई जाती है। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक्सेल डॉक्यूमेंट में सेल एड्रेस में क्या आता है? माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक्सेल डॉक्यूमेंट में सेल एड्रेस में पहले कॉलम और फिर रो आता है। याद रखना, जो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस होता है एक्सेल, उस डॉक्यूमेंट में सेल एड्रेस में पहले कॉलम आएगा और उसके बाद रो आता है। नंबरों के सेट में सबसे बड़े वैल्यू का गणना कौन सा फंक्शन करेगा? नंबरों के सेट में सबसे बड़े वैल्यू की गणना मैक्स करता है, मैक्स फंक्शन। एक्सेल में फाइल खोलने और बंद करने के लिए किस एक्सेल में फाइल खोलने और बंद करने के लिए किस बार का प्रयोग किया जाएगा? एक्सेल में फाइल को खोलने और बंद करने के लिए टाइटल बार का इस्तेमाल किया जाता है।
किसी डॉक्यूमेंट में पेज में नीचे जाने को क्या कहा जाएगा? स्क्रॉल करना, स्क्रॉल करना। वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम में अक्षरों की अलग-अलग शैलियाँ को क्या कहेंगे? वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम में अक्षरों की अलग-अलग शैलियों को फॉन्ट कहा जाता है, फॉन्ट याद रखना। पेज पर शब्द कैसे आएंगे, इसके लिए शब्द क्या होगा? Text formatting system. अपने लिखे किसी रिपोर्ट में से एक पैराग्राफ निकालने के लिए आप निम्न में से क्या कर सकते हैं? अपने लिखे किसी रिपोर्ट में से एक पैराग्राफ निकालने के लिए आपको डिलीट और एडिट का इस्तेमाल करना होगा, डिलीट और एडिट का। यदि आप एक शब्द टाइप करते हैं जो वर्ड डिक्शनरी में नहीं है तो उस शब्द के नीचे एक वेवी अंडरलाइन दिखती है, लाल। यदि आप एक शब्द टाइप करते हैं जो वर्ड डिक्शनरी में नहीं है तो उस शब्द के नीचे एक अंडरलाइन होती है जिसको लाल साइन से दर्शाया जाता है। देखो, हेडर एक टेक्स्ट है जिससे आप पेज के बॉटम में प्रिंट करना चाहते हैं। पूर्व में प्रयोग किए कमांड के प्रभाव से अंडू कमांड के द्वारा समाप्त करते हैं। पूर्व में प्रयोग किए गए कमांड के प्रभाव से अंडू कमांड का इस्तेमाल करके हम उसे समाप्त कर सकते हैं। अब देखो, ये दो कमांड होती है, एक अंडू होती है और एक रीडू होती है। आप दोनों को सर्च करना कि रीडू का इस्तेमाल कहाँ और कौन सी कुंजी को कहा जाता है और अंडू का इस्तेमाल कहाँ किस कुंजी के द्वारा होता है। सेविंग प्रोसेस है, सेविंग किसी डॉक्यूमेंट को मेमोरी से स्टोर मीडिया में कॉपी करना। सेविंग एक ऐसी प्रोसेस जो किसी डॉक्यूमेंट को मेमोरी से स्टोरेज मीडिया में कॉपी करता है। किसी डॉक्यूमेंट को एडिट करने का अर्थ है कि इसके मौजूद कंटेंट में परिवर्तित करना, एडिट कहलाता है, एडिट। प्रेजेंटेशन को तैयार करने के लिए सामान्यतः कौन सा एप्लीकेशन उपयोग किया जाता है? याद रखना, प्रेजेंटेशन शो तैयार करने के लिए पावर पॉइंट का इस्तेमाल किया जाता है। बिलिंग अकाउंट का ट्रैक रखने के लिए किस प्रकार के सॉफ्टवेयर के प्रयोग किए जाने की सबसे ज़्यादा संभावना है? स्प्रेडशीट। धन का ट्रैक रखने और बजट बनाने के लिए कैलकुलेटर की तरह काम में आने वाले प्रोग्राम को स्प्रेडशीट कहा जाता है। स्प्रेडशीट में ये सारे काम होते हैं। स्प्रेडशीट में प्रत्येक बॉक्स को स्प्रेडशीट ही कहा जाता है। एक्सेल अपने डॉक्यूमेंट फाइलों के रूप में स्टोर करता है जिन्हें वर्कबुक्स कहा जाता है। दो या दो से अधिक सेल्स को एक सिंगल सेल में कंबाइन करने को हम मार्जिन कहेंगे। इसको आप फिर से देखें, दो या दो से अधिक सेल्स को एक सिंगल सेल में कंबाइन करने को हम मार्जिन कहते हैं, मार्जिन।
एक्सेल वर्कबुक में एक वर्कशीट से दूसरे में मूव करने के लिए क्लिक करेंगे शीट टैब। याद रखना, एक्सेल वर्कबुक में एक वर्कशीट से दूसरे में मूव करने के लिए हम शीट टैब का इस्तेमाल करेंगे। कई सारी वर्कशीट को कहते हैं वर्कबुक। कई सारी वर्कशीट को वर्कबुक कहा जाता है। एक्टिव सेल के कंटेंट कहाँ दिखाई देते हैं? एक्टिव सेल के कंटेंट फार्मूला बार में दिखाई देते हैं, फार्मूला बार। स्प्रेडशीट प्रोग्राम में संबंध वर्कशीट और डॉक्यूमेंट होते हैं वर्कबुक। याद रखना, स्प्रेडशीट प्रोग्राम में संबंध वर्कशीट और डॉक्यूमेंट होते हैं एक प्रकार के workbook. Split window option Excel में किसमें होंगे? विंडो के स्प्लिट में होंगे। स्प्लिट विंडो ऑप्शन एक्सेल के किस भाग में होंगे? तो याद रखना, विंडो के स्प्लिट भाग में होंगे। एक्सेल का लेटेस्ट वर्जन कौन सा है? एक्सेल का लेटेस्ट वर्जन एक्सेल 2012 है। एक वर्कशीट में कितने कॉलम होंगे? याद रखना, एक वर्कशीट में पैंसठ हज़ार तीन सौ छत्तीस कॉलम होंगे। सबसे पुराना स्प्रेडशीट पैकेज निम्न में से कौन सा है? याद रखना, सबसे पुराना स्प्रेडशीट पैकेज वीजी कॉल है, वीजी कॉल। जब आप कोई रो या कॉलम मूव करते हैं, मूव्ड सेल्स का टेक्स्ट सेल के साथ मूव हो जाता है। जब आप कोई रो या कॉलम मूव करते हैं तो मूव्ड सेल्स का टेक्स्ट सेल के साथ मूव करता है। एक्सेल की वर्कशीट और चार्ट को एचटीएमएल डॉक्यूमेंट पर प्रयोग किससे करते हैं? इंटरनेट असिस्टेंट विजार्ड के द्वारा। एक्सेल में फार्मूला बार में कोई भी फार्मूला लिखने से पहले किस चिन्ह का प्रयोग किया जाएगा? एक्सेल में फार्मूला बार में कोई भी फार्मूला लिखने के पहले हमको इज इक्वल टू का इस्तेमाल करना होगा। सेल में कमेंट्स जोड़ते हैं इंसर्ट कमेंट्स के द्वारा। सेल में कमेंट्स जोड़ते हैं इंसर्ट कमेंट्स के द्वारा। सेल में कमेंट लिखने को कहेंगे कॉल टिप, कॉल टिप कहा जाता है। एक्सेल फाइल में वर्कशीट की कुल कितनी संख्या होगी? एक्सेल फाइल में वर्कशीट की कुल पंद्रह संख्या होगी, पंद्रह, याद रखना। वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम में अक्षरों की अलग-अलग शैलियों को फॉन्ट कहा जाता है। नए नाम सहित नए लोकेशन पर किसी विद्यमान फाइल को सेव करने के लिए आपको कौन से कमांड का इस्तेमाल करना होगा? सेव एज का इस्तेमाल करना होगा। सेव डॉक्यूमेंट को कहते हैं।
फ़ाइल। सेव डॉक्यूमेंट को फ़ाइल कहा जाता है। टेक्स्ट स्टाइल, अलाइनमेंट और साइज़ को चेंज करने के बटन निम्न में से कौन सा डिस्प्ले करता है? Formatting tool bar. Text style, alignment और साइज़ को चेंज करने के बटन में निम्न में से कौन सा डिस्प्ले करेगा? Formatting tool bar. Copy command को सेव करता है क्लिपबोर्ड। कॉपी कमांड को क्लिपबोर्ड सेव करता है। डॉक्यूमेंटों के इस पॉइंट में कुछ मिस्टेक है। अगला देखिए, वर्ड डॉक्यूमेंट में किसी भी शब्द को यदि किसी दूसरे शब्दों में बदलना हो तो निम्न में से कौन से कमांड का इस्तेमाल होगा? फाइंड और रिप्लेस का इस्तेमाल होगा, फाइंड एंड रिप्लेस। अगला क्वेश्चन देखें, वर्ड में टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग करते समय किस ग्रुपिंग में काम किया जाता है? टेबल, पैराग्राफ और इंडेक्स से। जब computer प्रयोक्ता किसी डॉक्यूमेंट को एडिट करते हैं तो वह इसकी अपीयरेंस को बदलता है एडिट मोड में। आप कंट्रोल प्लस सी का प्रयोग चयनित टेक्स्ट को कॉपी करने और कंट्रोल प्लस वी दस्तावेज में पेस्ट करने हेतु करते हैं। वर्ड में पेज ब्रेक को कैसे किया जाता है? वर्ड में पेज ब्रेक को उचित स्थान पर कर्सर को रखकर कंट्रोल प्लस एंटर को प्रेस करेंगे, जिससे यह पेज ब्रेक हो जाएगा और अगले स्टेप में चले जाएगा। किसी भी वर्ड डॉक्यूमेंट का बैकग्राउंड ऑप्शन मेनू में प्रीसेट किए रंग में होता है। किसी भी वर्ड डॉक्यूमेंट का बैकग्राउंड ऑप्शन मेनू में प्रीसेट किए गए रंग में होगा। किसका संबंध टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग से नहीं है? किसका संबंध टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग से नहीं है? Searching. Word process document create करते समय इस चरण में यूज़र स्क्रीन और प्रिंटेड फॉर्म दोनों में पेज पर दिखने वाली वर्ड प्रोसेस डॉक्यूमेंट क्रिएट करते समय इस चरण में यूज़र स्क्रीन और प्रिंटेड फॉर्म दोनों में पेज पर दिखने वर्ड चेंज करता है। एडिटिंग टेक्स्ट। एक वर्कबुक में एक वर्कशीट से दूसरे में मूव करने के लिए शीट टैब का इस्तेमाल करेंगे। कई सारी वर्कशीट को हम वर्कबुक कहेंगे। वर्कबुक। एक्टिव सेल के कंटेंट कहाँ दिखाई देंगे? एक्टिव सेल के कंटेंट फार्मूला बार में दिखाई देंगे। स्प्रेडशीट प्रोग्राम के संबंध में वर्कशीट और डॉक्यूमेंट होते हैं वर्कबुक।
सेल में दर्ज किए गए अंकों और सूत्रों को हम अंकित प्रविष्टियाँ कहते हैं, अंकित प्रविष्टियाँ। संख्याओं की और सांख्यिकी की गणनाएँ करने के लिए सबसे उपयुक्त सॉफ्टवेयर कौन सा होगा? स्प्रेडशीट, स्प्रेडशीट होगा। एम एस एक्सेल की किस सुविधा द्वारा ऑटोमेटिक रूल बनाई जा सकती है? Fill handle. M S Access क्या है? विंडो पर आधारित स्प्रेडशीट एक पैकेज है। स्प्रेडशीट में डेटा कैसे ऑर्गेनाइज करते हैं? रोज एंड कॉलम में। एक्सेल वर्कबुक संग्रहित है रोज एंड कॉलम में। सेल में कमेंट्स होते हैं, इंसर्ट कमेंट्स। सेल में कमेंट्स लिखने को हम सेल टिप कहते हैं। एक्सेल फाइल में वर्कशीट की कुल कितनी संख्या होगी? एक्सेल फाइल में वर्कशीट की कुल पंद्रह संख्या होगी। एक्सेल फाइल में एक्टिव सेल के कंट्रोल के हिस्से में होगा फार्मूला बार। एक्टिव फाइल में एक्टिव सेल के कंटेंट में फार्मूला बार होता है। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक्सेल डॉक्यूमेंट में से प्रत्येक सेल से अपने एड्रेस से रेफर किया जा सकता है, जो सेल का रो और कॉलम लेवल देखेगा। डेटाबेस में फील्ड्स कैलकुलेटर करने के लिए प्रयुक्त नंबर स्टोर करता है न्यूमेरिक। वर्कशीट कमांड का प्रयोग किया जाता है सारी वर्कशीट को व्यवस्थित करने के लिए। एक ही वर्कशीट में सिलेक्ट किए गए सेल में से दो अन्य सेलों में फॉर्मेटिंग को जल्द ही कॉपी करने का तरीका फॉर्मेटिंग टूलबार पर फॉर्मेट पेंटर बटन है। फॉर्मेटिंग टूलबार पर कमेंट पेंटर बटन है। यदि किसी डॉक्यूमेंट के प्रारंभ में पहले शब्द का प्रथम अक्षर विशेष प्रकार से जैसे बड़ा करके लिखना चाहते हैं, नीचे की लाइनों में तक कहाँ तक पहुँचता है? डेस्कटॉप में। डॉक्यूमेंट के प्रत्येक पेज में सबसे ऊपर प्रिंट होने को क्या कहेंगे? हेडर। टेक्स्ट के सामने गोला, तीर, स्टार आदि चिन्ह बने होते हैं जिसे हम बुलेट कहते हैं, bullet. Word processor document create करते समय इस चरण में यूज़र स्क्रीन और प्रिंटेड फॉर्म दोनों में पेज पर दिखने वर्ड्स चेंज कर सकता है। दोनों में पेज पर दिखने वाले वर्ड्स चेंज कर सकते हैं। प्रिंट प्रीव्यू कहलाता है। पेज पर शब्द किस रूप में दिखेंगे उसके लिए क्या शब्द है? Text formatting, text formatting.
अगला पॉइंट है, किसी विद्यमान डॉक्यूमेंट की किसी अन्य नाम से सेव करने के लिए आप क्या करेंगे? सेव एज कमांड का इस्तेमाल करेंगे। अगला पॉइंट है, किसका संबंध टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग से नहीं है? सर्चिंग का। वर्ड प्रोसेस डॉक्यूमेंट क्रिएट करते समय इन चरणों में यूज़र स्क्रीन और प्रिंटेड फॉर्म दोनों में पेज दिखाने वाले चेंज करता है एडिटिंग सॉफ्टवेयर। टेक्स्ट हाईलाइट को एडिट कॉपी करने पर क्या होगा? टेक्स्ट डॉक्यूमेंट से कॉपी हो जाएगा। पेज प्रीव्यू मोड है। वर्ड के उस फंक्शन को क्या कहेंगे जो टेक्स्ट को सामान्य रूप से कनेक्ट करते हैं? Auto character. M S Word में बनी फाइल को क्या कहेंगे? डॉट डी ओ सी कहा जाता है, dot D O C. Excel workbook संग्रह है सेल्स एंड रो का। यदि किसी डॉक्यूमेंट के प्रारंभ में पहले शब्द का प्रथम अक्षर विशेष रूप से विशेष प्रकार से जैसे बड़ा करने के लिए प्रयोग किया जाता है उसको ड्रॉप कैप कहते हैं, ड्रॉप कैप। एम एस एक्सेल में बनाने वाले डॉक्यूमेंट में कौन सी एक्सटेंशन होती है? Dot X L S. Dot X L S. Excel में संख्याओं के प्रमुख समुच्चय का निपटारा करने के लिए फार्मूला बार का इस्तेमाल किया जाता है। एक ही वर्कशीट में सिलेक्ट किए गए सेल में दो अन्य सेलों में फॉर्मेटिंग को जल्द से बंद करने का तरीका क्या है? फॉर्मेटिंग टूलबार पर फॉर्मेट पेंटर बटन पर इमेज को दो बार क्लिक करें, फिर प्रत्येक सेल में इसको क्लिक करें जहां फॉर्मेटिंग करना चाहोगे। सुपर computer के साथ इस प्रकार से फॉर्मेटिंग होगी प्लास्प के साथ। एक्सेल की वर्कशीट में कॉलम एवं रो के बीच एक खाने को कहते हैं सेल। किसी विद्यमान डॉक्यूमेंट को किसी अन्य नाम से भी सेव करने के लिए जाना जाता है, उसको सेव एंड कमांड का प्रयोग करना चाहिए। किसी भी समय आप कितने विभिन्न दस्तावेज खोल कर रख सकते हैं, आपके computer की मेमोरी में रह जाए इतने सारे। वर्ड में कॉलम व डेटा के सृजन हेतु आपको ज़रूरत होगी टैब सिलेक्ट करें और टेबल की मुनि का प्रयोग करें। वर्ड में किसी डॉक्यूमेंट में किसी खास शब्द एवं शब्द को ढूंढने का सबसे तेज और आसान तरीका फाइंड कहलाता है। एम एस वर्ड में बनी फाइल का एक्सटेंशन डॉट डी ओ सी होगा। एम एस वर्ड में किस मेन्यू की मदद से फॉन्ट साइज व फाइल टाइप इस्तेमाल किया जाता है? फॉर्मेट। प्रिंट प्रीव्यू टूलबार में मैग्नीफाई बटन होता है।
यूनिट के रूप में सॉर्टेड और सेल्स रिलेटेड इंफॉर्मेशन कहलाती है data. By default movement portrait mode में होते हैं। ये सारे क्वेश्चन एग्जाम ओरिएंटेड है, आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी करो, आप इन सारे क्वेश्चन को एक बार ज़रूर रीड कर लेना। उसके अलावा आप ये सारे क्वेश्चन को रीड कर लो, इसकी पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी। जो उन बच्चों ने पीडीएफ के लिए टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है उसको आप ग्रुप को ज्वाइन कर ले। Thank you, all the best.